सबसे पहले तो नमस्कार आप सबको। नक्षत्रा सीरीज के दूसरे नक्षत्र Bharni Nakshatra की आज हम चर्चा करने वाले हैं। और मैं एक फैक्ट आपके साथ शेयर करूँ कि आ, कई लोग जो है नक्षत्रों की श्रृंखला को कृतिका से शुरू करते हैं। तो अगर हम कृतिका से शुरू करें तो भरणी जो है वो लास्ट नक्षत्र हो जाएगा, यानी सत्ताईसवां हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर मैंने क्योंकि अश्विनी से शुरू किया है तो ये दूसरा नक्षत्र यहाँ पर काउंट होगा। खैर इसकी बात करते हैं तो इसके जो डेटी हैं वो हैं यमराज जी, लॉर्ड यमा। तो जैसे ही हम यमराज की बात करते हैं तो हम समझ जाते हैं कि कोई डार्क एस्पेक्ट है इस नक्षत्र का, क्योंकि यमराज को किससे एसोसिएट किया जाता है? मृत्यु से, डेथ से। तो जो लाइफ और डेथ की रिपीटेटिव साइकिल है उसके बीच के जो स्ट्रगल्स हैं वो ये नक्षत्र रिप्रेजेंट करता है। बहुत प्लीजेंट और बहुत एंजॉयमेंट और बहुत ब्यूटी वाला नक्षत्र नहीं है। पेन को, सफरिंग्स को और स्ट्रगल्स को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट का क्या मतलब है? डेथ uh, जो है बहुत ही इनसेपरेबल पार्ट ऑफ लाइफ है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ लाइफ है। इसको मैं ऐसे समझाऊं कि एक बार यमराज जी जो होते हैं वो किसी अनुष्ठान में पार्टिसिपेट करने के लिए चले जाते हैं और उनका जो काम है वो पेंडिंग हो जाता है। तो प्रकृति में बड़ा केओस हो जाता है। पृथ्वी माता बहुत ज़्यादा सफ़र करने लगती हैं कि यहाँ पर लोग मर ही नहीं रहे हैं and they start exploiting the planet. तो वो फिर गाय का रूप धारण करके विष्णु जी के पास जाती हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। लेकिन मेन बात क्या है कि डेथ बड़ा ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब भी आप इस बॉडी को अनसब्सक्राइब करेंगे जिसे डेथ कहते हैं, और फिर आप you know दूसरी बॉडी सब्सक्राइब करेंगे जिसे रीबर्थ कहा जाता है, रीइंकार्नेशन कहा जाता है, तो वो जो स्ट्रगल्स हैं वो ये नक्षत्र रिप्रेजेंट करता है। थीम क्या है कि सुखद नहीं है ऑब्वियसली, लेकिन जरूरी है या आवश्यक है। इस तरीके से आप इसको समझें, ये इसका थीम है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, वहाँ पर और इलाबोरेट करेंगे इसके सिंबल के बेसिस पर। जो सिंबल है इसका वो है वल्वा, यानी सॉरी फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो जब भी हम फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की बात करते हैं तो पहले मैं मेंशन करता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हैं। uh, सबसे पहले तो मेंस्ट्रुअल साइकिल, Menstrual cycle you know women go through some kind of pain, sufferings or you know uh, struggle every month for the future generations to bring life uh, into this world. तो फ्यूचर जो अच्छी चीज़ें हैं उनके लिए आप प्रेजेंट में कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, स्ट्रगल कर रहे हो, वो इस नक्षत्र का थीम है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ। इसके अलावा जो है वो है लेबर पेन। जब भी you know when they are bearing a child तो they go through a lot of pain to bring a new life into this world. Again this is the theme of this particular particular nakshatra. बहुत प्लीजेंट नहीं है और खुशी वाला नहीं है। स्ट्रगल्स को, सफरिंग्स को, पेन को, बलिदान को, मर्यादाओं को, संयम को रिप्रेजेंट करता है। आप जानते हैं कि जब भी प्रेगनेंसी <clears throat> वाला दौर किसी भी लेडी के जीवन में आता है तो they have to compromise, sacrifice a lot of things. बहुत सारी फन एक्टिविटीज़ हो सकती हैं जो वो नहीं कर सकती हैं। हो सकता है अपना फेवरेट फूड ना खा पाएँ, का, काफ़ी सारी जगह ना जा पाएँ। उसके अलावा when they bear the children, यानी जब बच्चा हो जाता है उसके बाद they compromise on food again, their sexual life suffers. उसके अलावा they have to feed the child. तो उसकी वजह से जो भी वर्ल्डली प्लेजर्स हैं, डिज़ायर्स हैं, उनको आपने सप्रेस किया, कॉम्प्रोमाइज़ किया और uh, आपने हार्ड वर्क किया, मेहनत करी और uh, अच्छी चीज़ जो कि फ्यूचर में आने वाली है उसके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, एक ऐसे प्रोसेस से जा रहे हैं because you know that it is for something good. वो इस नक्षत्र का थीम है। यानी अगर आपके किसी लाइफ के एस्पेक्ट पर Bharni Nakshatra का प्रभाव आ रहा है तो आपको उस सेक्टर में स्ट्रगल्स करने पड़ेंगे। क्या-क्या वर्ड्स हो सकते हैं? सैक्रिफाइस, सफरिंग्स, स्ट्रगल्स, कॉम्प्रोमाइज, मर्यादा, संयम, बलिदान, ये जो सारे मैंने एडजेक्टिव्स यूज करे ये आपको झेलने पड़ सकते हैं उस लाइफ के सेक्टर में जहाँ पर Bharni Nakshatra का प्रभाव आ रहा है। ये इस नक्षत्र का थीम है। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है बोलने को, अश्विनी में मैंने काफ़ी कुछ बोला था। इसके अलावा जो एनिमल है जिसे इससे एसोसिएट किया जाता है वो है एलिफेंट। अब एलिफेंट को क्यों एसोसिएट किया गया होगा? मे बी एलिफेंट की क्या क्वालिटीज़ हैं? सबसे पहले तो दिमाग बहुत अच्छा होता है, जो न्यूरॉन्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा एलिफेंट के पास होते हैं, तो इंटेलिजेंस में भी एसोसिएट आप कर सकते हो। उसके अलावा डेथ के लिए बड़े सेंसिटिव होते हैं एलिफेंट्स भी, मतलब ऐसा कहा जाता है कि मृत्यु को समझते हैं हाथी जो होते हैं। इवन मैं गजेंद्र मोक्ष की एक कथा है बड़ी इंपॉर्टेंट, उसको भी यहाँ एसोसिएट करूँगा कि एक हाथी होता है, उसका मगरमच्छ पैर पकड़ लेता है पानी के अंदर, तो वो स्ट्रगल करता है बाहर निकलने की उससे, अपने परिवार वालों को बुलाता है कि मुझे बचाओ, वो मदद भी करते हैं, फिर छोड़ देते हैं, उन्हें लगता है कि हम भी मारे जाएँगे। और फिर वो लास्ट मोमेंट पर विष्णु जी को याद करता है, विष्णु जी आते हैं और उसे उस मृत्यु और जन्म के बंधन से छुड़ा देते हैं। तो वो थीम भी यहाँ पर कनेक्ट होता है। गजेंद्र मोक्ष की कथा, पता नहीं आप में से कितने लोगों को पता है ये, पर बड़ा ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है सनातन के लिटरेचर का जो ये कथा है। तो कहने का तात्पर्य है कि अगर आप ऐसे स्ट्रगल्स के थ्रू जा रहे हैं तो वहाँ पर भगवान का नाम आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। स्पेशली महामृत्युंजय जो जाप है, आप जानते हैं, उसे तो एसोसिएट ही किया जाता है to just conquer the sufferings you are going through. और उसके अलावा एलिफेंट की बाकी जो क्वालिटीज़ हैं वो उस जातक के अंदर देखने को मिल सकती है जिस पर you know Bharni Nakshatra का प्रभाव हो, जैसे मदमस्त चाल हो गई, मस्ती हो गई थोड़ी सी, आ, और जो भी आप एलिफेंट से एसोसिएट कर सकते हैं। मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानता हूँ टू बी ऑनेस्ट, और मेरा उद्देश्य भी यही है इन वीडियोस को बनाने का कि जिन लोगों के पास एक्स्ट्रा नॉलेज हो वो मेरे साथ शेयर करें और मेरा ज्ञान भी बढ़े। तो फिलहाल ये इस नक्षत्र का थीम है। तो अगर आपके बर्थ चार्ट में कोई प्लैनेट इस नक्षत्र में है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं कि आपने वहाँ पर उस नक्षत्र की वजह से अपने उस लाइफ के सेक्टर में या फिर you know उस डायमेंशन में क्या फेस किया, कुछ ऐसी सफरिंग्स थी या ऐसा कुछ। नॉर्मली मैं ये कहूँगा कि सफरिंग्स के बाद में अच्छे रिजल्ट को अचीव करना भी ये नक्षत्र दिखाता है, लेकिन फिर भी जो स्ट्रगल्स हैं, सफरिंग्स हैं, पेन है, वो तो इनसेपरेबल पार्ट है इस नक्षत्र का। तो बस मैं यहाँ पर रैप अप करूँगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे कृतिका नक्षत्र की। बहुत बहुत धन्यवाद।